काली प्रेगनेंट बहू वर्सिस सास सुरेंद्र और शीला के बीच बहस बाजी हो रही थी नहीं नहीं, मैं उस काली कलूटी लड़की को अपनी बहू नहीं बनने दूँगी देखो शीला, मैं अपने दोस्त मोहन को जुबान दे चुका हूँ अब मेगा ही इस घर की बहू बनेगी और अगर तुमने इस शादी में कोई भी कलेश किया तो मेरा मरा मुझ देखोगी सुरेंद्र के इस कहे पर शीला और उसका बेटा चेतन क्चुप कर जाते जिसके बाद मेगा और चेतन की शादी हो जाती है मेगा में ज्यादा उभरी हुई सुन्दरता नहीं थी सावला रंग मगर मेगा मन से बहुत सुन्दर थी इस शादी के लिए मोहन ने अपनी सारी खेती बाड़ी बेच कर बहुत सारा दहेज दिया जिसे देखकर शीला और चेतन के मुह से लालच की लार अट पकने लगी सुरेंद्र मेगा का स्वागत करता है दिन बीतते हैं मगर मेगा के काले रंग के कारण उसकी सास और पती दोनों उससे खिचे-केचे रहते उस घर में सर्फ सुरेंद्र ही था जिसे मेगा के दुख खुशी की पड़ी थी बाओ जी ये लीजे चाय मेगा बहु मुझे माफ कर देना मैंने तेरी जिन्दगी में काटे भर दिये शीला और चेतन तुझे मीठे मूँ बात भी नहीं करते तो क्या हुआ बाओ जी? ये क्या कम है जो आप मेरे साथ है देखना एक दिन माजी और ये भी मान जाएंगे ऐसा कहते हुए मेगा की आँखे भराती है ऐसे ही दन बीतते हैं मगर मेगा के लिए कुछ भी नहीं बदलता और अपने फैसले के कारण मेगा को इतना दुख जेलता देखकर सुरेंद्र सदमे में चला जाता है और हमेशा के लिए दुनिया छोड़ कर चला जाता है जिस कारण शीला गुसे में लहँक उठती है और उस रोज शीला मेगा को बहुत माड़ती है काली कलूटी करम जली आखिर तु मेरे पती को खा ही गई ना आज मैं तेरी जान ले लूँगी आह मा जी मुझे मत मारिये चोड़ दीजे बिचारी बहु के लाग चीखने चलाने पर भी अत्याचारी सास उसे तब तक मारती रही जब तक कि उसका मन न भरा धीरे धीरे मेगा के लिए ये हर दिन की बात होगी एक राच चेतन नशे में चूर होकर घर लोटा अजी आपने शराब पी है सो जाईए मेगा चेतन को बिस्तर पर लिटा देती है और नशे की हालत में चेतन सारे दाइरे तोड़ कर मेगा के करीब आ जाता है ऐसे मेहीं धलते दिनों के साथ मेगा गर्भवती हो जाती है एक सुबह मेगा घर में पोचा लगा रही थी तब ही उसे उल्टियां शुरू हो जाती है और मेगा मुस्कुरा कर अपनी सास से कहती है मा जी आप दादी बनने वाली हैं तो क्या आप मैं तुझे काली कमली की आरती उतारू जा जाकर मेरे लिए चाय बना कर ला बहु के गर्बवती होने की बात से शीला बिलकुल भी खुश नहीं होती और मेगा के बच्चे को मारने की साज़श बुनने लगती है सब समझती हूँ मैं इस जली उपली ने जान बूच कर खर्चा बढ़ाया मैं भी कोई कच्ची खिलाडी नहीं इसके बच्चे को इस दुनिया में आने ही नहीं दूगी इस काली बहु पर इतने जुल्म ढ़ाऊंगी कि इसकी रूँ का आप उठीगी अगली सुबह शीला अपनी गर्बवती बहु को नाप जोक कर थोड़ा सा राशन दे कर कहती है मेगहा, अरियो मेगहा, अरेयो मरजानी कहां मर गई जी आई माजी, क्यों री कल्लोरानी, पैरों में महंदी लगा रखी है क्या, इतने धीरे क्यों चल रही है वो माजी, मा कहा करती थी कि गर्बवती औरतों को दीरे दीरे ही पैर बढ़ाना चाहिए बस बस, राशन ले, जा और जल्दी से खाना बना ले मेगहा भरी गर्मी में चूला फूख फूख कर खाना बना कर अपनी सास और पती को परोस्ती है अरे ओ अंधेरी रायत, जा, जागर मेरे लिए चावला, और दाल भी लाना जी लाई, इसी तरह चेतन और शीला के खाने में ही सारा खाना खत्म हो जाता है तब ही मेगहा अपनी सास से राशन मांगते हुए कहती है माजी थोड़ा सा राशन दे दीजे, खाना खत्म हो गया है इतने पर शीला बड़ी ही बेरहमी से अपनी गर्भवती बहु के बाल खीचते हुए उसे सुनाना शुरू कर देती है क्योंरी काली चुडेल, तेरे बाप ने क्या मेरे घर में राशन कोटा खोला है क्या? और एक दिन नहीं खाएगी तो मर नहीं जाएगी, चल भागे आसे ऐसा कहकर अत्याचारी सास अपनी गर्भवती बहु का सर दीवार से लड़ा देती है जिससे मेगा के सर से खून बहने लगता और बिचारी बहु अपनी बुरी किसमत पर रात भर रोती रही ये भगवान और कितने दुख जेलना बाकी रह गया है, मेरा भगवान मुझ जैसी किसमत किसी को मत देना ऐसे ही दिन बीतते जाते हैं शीला मेगा को अपने इशारे पर दिन रात नौकर से बढ़कर नचाती और खाने की बारी पर भी उसके आगे की थाली उससे छीन लिया करती कियोरी कामचोर, अभी तने गंदे कपड़ों का धेर धोने को पड़ा है और तू यहां ठूसने बैट गई, चल उट माजी मैंने कल से कुछ भी नहीं खाया, मुझे चक्कर आ रहा है, थोड़ा सा खाली नहीं दीजे, मेरे बच्चे के लिए अरे भाड में जा तू और तेरा बच्चा, चुप चाप उठ और काम कर कितनी अजीब बात थी न, एक औरत होकर भी शीला ने अपनी गर्ब वती बहु को रूखी सुखी रोटी पर भी महताच कर दिया दिन बीतते गए और मेगा को छे महीने पूरे हो गए, तभी चेतन एश्वर्या से शादी करके घर आया अरे चेतन कौन है ये? मा, ये एश्वर्या है, आपके बहु अरे वा, चेतन बहु तो चान का टुकड़ा है, चल मेरी काली बहु, अब तेरे जाने की बारी आ गई है नहीं नहीं मा जी मुझे घर से मत निकाली है, मैं ऐसी हालत में कहां जाऊंगी जा जाकर डूब मर, बैसे भी तुझ जैसे काले लोग इस समाज के लिए श्राप हैं और फिर तेरा बच्चा भी कौन सा तच्से अलग होगा एश्वर्या के आते ही शीला ने अपनी काली गर्भुवती बहु को घर से निकाल फेका मेगा का मन पूरी तरह से बिखर गया अब उसका पती अश्वर्या का हो चुका था और ससुराल का घर आंगन भी उससे चूट चुका था हालातों ने मेगा को छटे महीने पर मेहनत करने के लिए इट की भट्टी पर धकेल दिया जहां भट्टी का मालिक शंबू से कहने लगा बेटी तुम गर्भवती हो ऐसे में इट ढोना तुम्हारे बच्चे के लिए खत्र से खाली नहीं है काका उपर वाला है ना अब वही मुझे और मेरे बच्चे को संभालेगा एक तरफ जहां गर्भवती मेगा भरी गर्मी में इट की भट्टी पर सुबह से लेकर शाम के सूरज ढलने तक इट ढोती और मन ही मन भगवान से अपने बच्चे की सलामती की प्रार्थना करती वहीं एश्वर्या ने दूसरे दिन से अपना रंग धंग दिखाना शुरू कर दिया अरे एश्वर्या बहू तो कहीं जा रही है क्या? हाँ वो मैं किटी पाटी में जा रही हूँ प्रशा yêu जा आपड़ता है ऐसे दिन बीटते हैं अगर आश्वर्या कोई काम नहीं करती ऐसे में सारा काम शीला के सर पर आपड़ता है दिन भर काम करने की होड में शीला बुकी रह जाती जिसके उसका शरीर गलने लगता है और एक दिन शीला चक्कर खाकर बेहोश हो जाती है जब चेतन घर आता है तो शीला को बिस्वर पर लेटाता है और होश में आते ही शीला फूट कर रोने लगती है क्या हुआ मा तुम रो क्यो रही हो कुछ हुआ है क्या शीला रोते हुए चेतन के सामने सारी बात रखती है जिसके बाद चेतन ऐश्वर्या पर हाथ उठाता है मुझ पर हाथ उठाने की गलती भूल से भी मत करना चेतन मैं मेगा नहीं हूँ जो तुमसे और तुम्हारी मां से मार काऊंगी समझे खली जाओ मेरे घर से जारियों और वैसे भी अब मैं यहां रहना भी नहीं चाहती अश्वर्या वहाँ से चली जाती है जिसके बाद चेतन और शीला पने किये पर पच्चताते हुए मेगा को ढूनने निकलते हैं और भट्टी परा पहुँचते हैं जहां मेगा नौवे महीने में इट ढो रही थी यह देखकर चेतन उसके पैरों में गिर कर अपनी गलती की माफी मांगता है मेगा मुझे माफ कर दो मैंने और माने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया मगर अब हमें हमारी गलती का एहसास हो गया है घर चल बहु हम तुझे लेने ही आये हैं मैंने बस तेरे उपरी चेहरे को देखा काश की एक बार तेरे मन में जाक कर देख लिया होता चल बहु माजी आप मुझसे माफी मत मांगए आप मुझसे बड़ी है शायद ये सब मेरी किस्मत में ही होना लिखा हुआ था मुझे आप दोनों से कोई गिला नहीं आखिर में मेगा अपने पती और सास के साथ घर चली जाती है और कुछ दिनों बाद एक सुन्दर से बेटे को जन्म देती है और सभी खुशी-खुशी रहने लगते हैं